Standard fifth lesson number second day dreams. इस लेसन को हमने पहले ही पढ़ लिया है, समझ लिया है। अब हम इसका एक्सरसाइज करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों दोस्तों को भी बताइएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हम्म। तो पहला है read the following words aloud and copy them in your notebook. मतलब आपको क्या करना है, इसको पढ़ना है। आइडल मतलब यूजलेस, इनफ एडिक्वेट मतलब पर्याप्त, एक्सक्लेम्ड मतलब चिल्लाना ज़ोर से, कमोशन मतलब शोरगुल, स्टीर हल्ला गुल्ला, अस्टाउंडेड मतलब सरप्राइज्ड, एंटिक मतलब एंटिक्स मतलब सिली, मूर्खता वाला कोई काम, वांडर मतलब यहाँ वहाँ घूमना फालतू ही, उसको बोलते वॉक और मूव इन ए लेजरली। वेल्डिंग मतलब होता है कैरिंग एंड यूजिंग समथिंग, मतलब किसी चीज़ को अपने साथ लेकर के आना और उसका इस्तेमाल करना। ठीक है, तो हमारा पहला क्वेश्चन है what did the husband want to buy, मतलब हस्बैंड क्या खरीदना चाहता था। The husband wanted to buy some cow, to buy cows, मतलब हस्बैंड जो है गाय खरीदना चाहता था। फिर है what plan did the wife make, wife ने कौन सा प्लान बनाया था। The wife planned to make plenty of dahi and butter and ghee, मतलब वाइफ ने प्लान किया था कि वो बहुत सारा, प्लेंटी मतलब बहुत सारा दही, बटर और घी बनाएगी। फिर उसके बाद she would use one earthen pot for milk, मतलब एक मिट्टी के बर्तन में वह दूध रखेगी। वन फॉर दही, एक बर्तन में क्या होगा, दही होगा। एंड वन फॉर बटर, और एक बर्तन में क्या रखेगी वो, मिट्टी के बर्तन में क्या रखेगी, बटर रखेगी। She would put the ghee in the jar, वो घी को जार के बर्तन में रखेगी। And remaining pot to send milk to her sister, और बाकी के जो बचे हुए बर्तन रहेगी जिसमें दूध रहेगा उसको अपनी बहन के पास भेज देगी।
ठीक है, तो वाइफ ने क्या प्लान किया था कि वो बहुत सारा दही, बटर और घी बनाएगी। एक मिट्टी, एक बर्तन में वो मिल्क रखेगी, एक में दही रखेगी और एक में बटर रखेगी, ठीक है, और घी को जार में रखेगी और जो बचा हुआ दूध रहेगा उस बचे हुए दूध वाले बर्तन को वो अपनी बहन के पास भेज देगी। अब हमारा थर्ड क्वेश्चन है, What did the husband want to do with extra milk? मतलब जो एक्स्ट्रा मिल्क रहेगा, जो बच जाएगा, उस दूध का हस्बैंड क्या करेगा? जो जो एक्स्ट्रा दूध रहेगा उसका हस्बैंड क्या यूज करेगा? तो यहाँ पे दिया गया है, दिया गया है the husband wanted to sell the extra milk in the market. Husband जो एक्स्ट्रा मिल्क रहेगा, जो बचा हुआ मिल्क रहेगा, उसको मार्केट में बेचना चाहता था। The husband wanted to sell the extra milk in the market. ये हो गया। फोर्थ है, what did Gopal Bhand, what did Gopal Bhand say he was doing? मतलब गोपाल भांड ने क्या कहा, वह क्या कर रहा था ना। Gopal Bhand said that he was driving away the couple greedy cows from his field. Couple मतलब वही हस्बैंड वाइफ, ग्रीडी मतलब लालची, ड्राइविंग अवे मतलब भगा रहा था ना। गोपाल भाड़ ने कहा कि वह तुम्हारी लालची गाय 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 को अपने खेत में से भगा रहा था। गोपाल भाड़ ने क्या कहा? गोपाल भाड़ ने कहा कि वह तुम लोग की जो लालची गाय थी जो मेरे खेत में खेत को ख़राब कर रही थी, मैं उसको भगा रहा था। ठीक है, Gopal Bhand said that he was driving away the couple's greedy cows from his field. Okay, Gopal Bhand ने कहा कि वह तुम्हारी गायों को अपने खेत में से भगा रहा था। Did Gopal Bhand Bhand have a field? क्या गोपाल भांड के पास खेत था? नहीं, no. Gopal Bhand did not have a field. Gopal Bhand के पास क्या था? कोई खेत नहीं था। वो तो ऐसा ही उनको समझाने के लिए बोला, बोल रहा था कि मैं तुम्हारी गाय को अपने खेत में से भगा रहा हूँ। What did Gopal want to tell the husband and wife? Gopal Bhand husband और वाइफ को क्या बताना चाहता था? आंसर है Gopal Bhand wanted to tell them that they should not fight over something that they do not even have. Gopal Bhand चाहता था टू टेल बताना, देम उनको, डैट दे शुड नॉट उनको नहीं करना, उनको नहीं लड़ना चाहिए, नॉट फाइट उनको नहीं झगड़ना चाहिए, उनको नहीं झगड़ा करना चाहिए, ओवर समथिंग उस चीज़ पर, that they do not even have जो उनके पास नहीं है। They should live in present उनको वर्तमान में रहना चाहिए। मतलब गोपाल भांड उनको यह बताना चाहता है, चाहता था कि हमें उन चीज़ों पर झगड़ा नहीं करना, करना चाहिए जो उनके पास नहीं है, उन्हें वर्तमान में जीना चाहिए। मतलब उनके पास गाय हुए तो कुछ नहीं थी, वो लोग सिर्फ कल्पना कर रहे थे और कल्पना में ही झगड़ा होने लगा दोनों के बीच में। तो वही गोपाल भांड कह रहे हैं कि हमें उन चीज़ों के ऊपर कभी कभी झगड़ा नहीं करना चाहिए जो चीज़ें उनके पास नहीं हो। हमें वर्तमान में, प्रेजेंट टाइम में, आज के टाइम में जीना चाहिए। Seven, what is difference between a dream and a day dream? Dream मतलब सपना, डे ड्रीम मतलब जो दिन में सपने देखते हैं, उसमें क्या फ़र्क होता है। A dream is something that one has at night when one sleep. मतलब a dream is something, dream क्या सपना हुआ है जब हम रात को सोते हैं तब आता ही है, ठीक है। जब हम रात को सोते हैं तब हमें ड्रीम आता है, सपने आते हैं। A day dream comes to one mind during the day. और डे ड्रीम क्या होता है? ये दिन के समय में हमारे दिमाग में आने वाले ख्याल हैं जब हम जागते रहते हैं। तो डे ड्रीम क्या होता है? हमारे मन में आने वाले वो ख्याल हैं जो दिन में आते हैं जब हम जागते रहते हैं। इसका मतलब डे ड्रीम हो गया। जो रात में सपने आते हैं वो ड्रीम कहलाते हैं, और दिन में जो हम हमारे माइंड में जो विचार चलते रहते हैं उसको हम कहते हैं डे ड्रीम, जो हम कल्पना करते हैं, ठीक है। A dream is something that one has at night when one sleep. जब सोते समय जो सपने आते हैं उसको ड्रीम कहते हैं। A day dream comes to one mind during the day. Day dream क्या होता है? जो दिन के समय में हमारे दिमाग में जो आता है जब हम जागते रहते हैं उसको कहते हैं, उस सपने को कहते हैं डे ड्रीम। अभी यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे इसमें क्या दिया है कि जैसे स्कूल दिया है तो आपको स्कूल से रिलेटेड सब लिखने, जैसे bell, teacher, math, bag, example, notebook, book, time table, ये सब क्या है, स्कूल से रिलेटेड शब्द हैं। वैसे होम, किचन हो गया, room, bedroom, fan, TV, cylinder, bed, wall, knife, ना, बाउल, बकेट, हाँ, टैप, तो ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जो होम से रिलेटेड होते हैं, उनको आपको लिखना है। मैंने थोड़ा लिखा है, आपको और लिखना है तो आप लिख सकते हैं। फूड, फूड के बाद जैसे राइस, पल्स, पल्स मतलब दाल होता है, वेजिटेबल सब्जी, स्पाइस मसाला, ऑनियन कांदा, dinner, lunch, non veg item, tea, coffee, ऐसा आप बहुत सारा आप लिख सकते हैं। मेडिसिन के बारे में, मेडिसिन, मेडिसिन से संबंधित वर्ड लिख, शब्द लिखना है, वर्ड लिखना है आपको, doctor, nurse, medical store, blood test, blood, blood test, x-ray, ambulance, hospital, ठीक है, इंजेक्शन, ऐसे आपको लिखना है। फिर यहाँ बोला है from the story find at least three phrase each that begin with और इंक्लूड ईच ऑफ the articles. मतलब आपको ऐसे वर्ड लिखने हैं, ऐसे फ्रेज लिखने हैं जिसमें ए आए, जैसे a pot of full milk, a stout stick, इसमें देखो ए आया है इसमें, ठीक है, ऐसे लिखना है। एन का कोई एन आर्टिकल का कुछ भी नहीं आया है तो नहीं लिखेंगे। द, जैसे ऑल द हार्ड वर्क आ गया, द ऑल द कमोशन आ गया, ये आपको बुक में से ढूंढ के लिखना है इसको, ये वर्ड आने चाहिए। फिर है चूज ए और N correctly and fill in the blanket. जैसे जहाँ पे ए आता है, जहाँ पे ए ई आई ओ यू आता है वहाँ पे एन लगता है। जैसे यहाँ पे a stout stick, a lovely field, यहाँ एन आया क्योंकि ए ई आया है, यहाँ क्या है ई आया है इसलिए एन आएगा। अगर वावेल आता है, अगर किसी वर्ड का फर्स्ट लेटर वावेल होता है, स्वर होता है, तो वहाँ एन आता है, तो an eyebrow. Write the plurals form of the following nouns, जैसे बहुवचन लिखना है, जैसे स्टिक स्टिक्स, यस लगा देना, field fields, corner corners, cucumber cucumbers, ठीक है। फिर यहाँ देखिए write about your own day dream in short, मतलब तुम क्या सोचते हो दिन में, तुम्हें क्या बनना है उसके बारे में तुम्हें लिखना है अपने मन से। तो माई ओन डे ड्रीम, मेरा सपना है, is is about becoming a big doctor, एक बहुत बड़ा डॉक्टर बनना चाहता हूँ, and fighting disease like cancer, और कैंसर जैसे रोगों से लड़ना चाहता हूँ, मतलब जो लोग कैंसर से लड़ रहे हैं उनका इलाज करना चाहता हूँ। ये हमारा हो गया डे ड्रीम हो गया। My own day dream is about becoming a big doctor and fighting disease like cancer. तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये आपका लेसन नंबर सेकंड का डे ड्रीम का पूरा एक्सरसाइज मैंने फिनिश करवा दिया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you very much.